आज मैं इस वीडियों में जो जो सेटिंग्स करने वाला हूँ वो सारा इंट्रोडेक्शन में ने वीडियो बना दिया है तो पहले हम कनेट करेंगे कंसोल केबल को फायरवल से उसके बाद हम सोफस फायरवल को पुट्टी अप्लिकेशन में ओपेन करेंगे और थाड़ आफ करेंगे तो इस वीडियो में यही चीज आपको वीडियो में करके दिखाने वाला हूँ दोस्तों तो प्लीज मेरे इस यूट्यूब चैनल वीडियो को लाइक करें कमेंट करेंगे और दूसरा जो वीजे का साइज है उसको हम लैप टॉप में करेंगे जिससे हम पुट्ट को पर क्लिक करके डिवाइस मेनेजर पर गया डिवाइस मेनेजर में जाने की बात दोस्तों आपको पोट्स पर क्लिक करना कॉम पोट्स पर एक ऑफ्सन होता उसमें आप देखेंगे तो वहां पर का उप्सन हैगा अब यहां पर मैंने जो USB सेवल सेरेल केबल लगाया है वो कॉम पोर्ट नंबर 7 पे लागा हुआ है तो इसी प्रकार से आप भी जब यह फायरवल को कॉम पोर्ट से करेंगे तो वहाँ पे चेक कर सकते हैं और आप पुट्टी अभी मैं पुट्टी अप्लेकेशन ओपन के लिए हो इसी तरह से आपको भी करना है तो पुट्टी अप् अब हमको कुछ नहीं करना है अब हमारा फायरवल जो है उसको पावर ओफ करना है आपको कीबूर्ड में इंटर बटन प्रेस करके रखना है होल्ड करके रखना है जब तक कि कोई प्रॉम्ट ना आ जाए तो देखो दोस्तों जैसे मैंने अभी प्रेस करके रखा हुआ हू अब देखें यहां पर आगा options sfLoader रेनेबल हो रहा है दोस्तों अब यहां पर हमको कर देना है जीरो परेस अब यह हम जीरो जैसे प्रेस करेंगे यह आप्टोमेटिक एसाफ लोडर ओपेन होने लगेगा अब दोकि दोस्तों यहां पर लोड हो ले रहा है तब थोड़ी देर में हमारी सामने ब्लू गलर की स्क्रीन आजाएगी यस तो ब्लू गलर की स्क्रीन इसमें फैस्ट ऑप्शन दोको दोस्तों लोड न्यू फॉर्म वे और उसके अबाद दोस्तों हमारा जाएगा डिमारी डिस्क और इथानेट था हमको करना और रिशेट कंसोल पासवर्ड प्रस रहें तो अब इसको कर देना आपको करनें के बाद आपको फायरवाल को करना है रिबूट रिबूट जैसे करेंगे, हमारा जो हमने कामांड्स दे दिया है, अब firewall हमारा admin का password reset हो जाएगा, अब थोड़ी दिर में एक commands run हो गई वापिस, अगर आपको कुछ नहीं करना है, कोई button प्रेश नहीं करना है, आपको ऐसे ही छोड़ देना है, थोड़ी दिर में firewall proper on होगा, और admin password reset हो जाएगा दोस्तों, इसी प्रकार से आपको क password reset हो गया है दोस्तों, अब मैं अब default admin से login करूँगा, तो default Sophos का firewall का admin, username admin में उतरा password admin होता है, तो अभी हाँ पर मैं admin टाइप करूँगा, और login के लिए, तो देख सकते हैं दोस्तों कि मैं successful अपनी firewall में login कर चुका हूँ, इसी प्रकार से आपको भी करना है दोस्तों, so please मेर इस YouTube चैनल वीडियो को like करें, comment करें, subscribe करें, जैहिन जै भारत